हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras vlog में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तैयारियाँ हो रही है बेंगलोर जाने की। तो सुबह मतलब सारी तैयारी तो हमारी हो चुकी है, बस चाय बना के पीना है। चाय मैंने इनको दे दिया है, अब मैं भी पी लेती हूँ चाय। सिंपल सा ड्रेस डाली हूँ, जो कुर्ती है, जो इसे पहन के मैं जाऊँगी, क्योंकि दो तीन दिन का यात्रा, तीन दिन का यात्रा है तो <laughs> रास्ते में दिक्कत होगी, इसलिए मैंने ये कुर्ती मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल है तो इसे मैंने पहन लिया है। और रास्ते के लिए बहुत सारी चीज़ें बनाया है, जो मतलब हमें ऐसा ना हो कि मतलब कुछ ना मिला मन का तो भूख लगे और कुछ नहीं। तो जब भी आप सफ़र में जाइए तो कई चीज़ें होते हैं ना जो हम बना सकते हैं अपने घर में और दो तीन दिन आराम से चला सकते हैं। तो अब ट्रेन में बैठ गई हूँ, ट्रेन में बैठते ही अपना मोबाइल का काम जो है छूटा हुआ था वो मैं स्टार्ट कर दी हूँ, क्योंकि जब भी कहीं जाना होता है तो एक दो दिन पहले से ही बिल्कुल भी समय नहीं मिलता है। तो ये शाम होने वाला है और ये इटारसी और नागपुर के बीच के रास्ता है, दूसरे दिन का है ये। और इतना हरियाली है यहाँ ना कि देखने में बिल्कुल बहुत अच्छा लग रहा है। और मुझे लग रहा है दूर से या तो मौसमी होगा फल या तो नींबू है। तो ये नींबू और मौसमी के छोटे छोटे जो पौधे अभी दिख रहे थे, ये पता नहीं किस चीज़ का, समझ में नहीं आ रहा, या नींबू है या मौसमी है। और दूसरे दिन हो गए हैं तो सुबह का समय है, दूसरे दिन का, I mean तीसरे दिन का, तो थोड़ा सा बाल वाल कंघी कर लिया है। और भाई क्या करूँ, सूर्य देवता निकल रहे थे तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि सूर्य देवता जब निकलते हैं तो कितना अच्छा सा लगता है। और ये बेंगलोर के पास पहुँच गए हैं, जब मतलब पास आता है ना तो चीज़ें बहुत अच्छे लगते हैं, हरियाली भी वैसे वैसे ही है और बहुत अच्छी है। और यहाँ पे जब आप पहुँच चुके हैं बेंगलोर में, लगभग पहुँच गए हैं, कुछ ही मिनट के <laughs> बात है। और बहुत जगह खाली नारियल पेड़ दिख रहे हैं और कई चीज़ें इस तरह है ना कि बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। और जब धूप छाँव थोड़ा सा हो रहा था तो और भी अच्छा लग रहा था। शाम को हो गए हैं तो शाम पहुँच गए हैं बेंगलोर में और बच्चों के साथ थोड़ा घूमने गई हूँ तो बच्चे ले गए हैं। पहले तो इन्होंने कॉफ़ी हमें पिलाया, उसके बाद आइसक्रीम पार्लर ले गए जहाँ बहुत अच्छे आइसक्रीम भी मिल रहे थे। तो कई चीज़ें फ्रेंड्स जब बच्चों के साथ होते हैं तो ना बहुत अच्छे लगते हैं। ट्रेन में तो बच्चे नहीं थे ना तो उतना अच्छा नहीं लगा, लेकिन मैं तो यही सलाह दूँगी जब भी आप कहीं जाइए ना तो बच्चों के साथ ही जाया करिए। और अब ये सारी चीज़ों मैं छोड़ती हूँ, बताती हूँ अब मैं कहाँ जा रही हूँ। तो अब देखिए बस है, एसी बस हमने बुक किया, हमने क्या बुक किया, हमारी बेटी बुक <laughs> बुक करी है। और बस में बैठ गई हूँ, डबल डबल सीट लगा रखे हैं सब। और ट्रेन से कुछ कम नहीं है, बहुत अच्छा सुविधा इसमें दिया है। और जब मैं सफ़र में गई ना तो मुझे बहुत अच्छा फील हुआ, ऐसा लगा ही नहीं कि मैं बस का यात्रा करके आई हूँ। तो अब पहुँच गए हैं रामेश्वर में, तो जहाँ पे समुद्र का स्नान है, वो क्या कहते हैं अग्नि कुंड, स्नान के लिए। तो यहाँ पे स्नान इन्होंने कर लिया। अब दो ही लोग थे तो बैग भी नहीं कहीं रख सकते, अटैची तो मैंने रख दिया था, बैग नहीं रख सकते तो बैग के जो कपड़े वगैरह थे तो इन्होंने ले लिया है। और हम भी नहा लिए, गमछा लगा लिए थोड़ा सा। आज गीले गीले कपड़े में ना ऐसे अच्छा नहीं लगता है। और सफ़र रात भर दो तीन दिन से समझ लीजिए कि मैं चल ही रही हूँ फ्रेंड्स, आप लोगों को शकल से ही पता <laughs> चल जाएगा कि मतलब कितना ज़्यादा मैं थकावट हो रही है। अब मैंने भी स्नान नहा लिया है और थोड़ा सा सूर्य देवता को इस तरह से जल अर्पित कर दिया और अब उसके बाद में नहा धो के चलते हैं, मिलते हैं मंदिर में। तो यहाँ पे भीड़ भी काफ़ी थी, नहा रहे थे लोग। और ये वीडियो इन्होंने बनाया था तो मैं नहीं दिखी, <laughs> मेरा पैर ही दिखा। और ये मेन दरवाज़ा है जो रामेश्वर भगवान का है। तो यहाँ पे भगवान भोलेनाथ जी के शिवलिंग है, उनके दर्शन करने के लिए आते हैं। तो जैसे बहुत सारे शिवलिंग में एक ये भी खास है और यहाँ पे हमने आ चुके हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आ चुके हैं रामेश्वर मंदिर नहा वहा के। बाईस कुंड के स्नान भी हो गई। अब हम लोग जाएँगे मंदिर के अंदर। तो आप देख सकते हैं मंदिर का पूरा द्वार इस तरह से दिखेगा, इस तरह से पूरी मंदिर दिखेगी। मतलब इस तरह से दिख नहीं रहा था, बट सही है। चलते हैं हम लोग।
तो मंदिर के अंदर का दृश्य दिखाया हमने, जैसे हमने कहा कि चलिए देखते हैं क्या शेयर कर सकते हैं। तो ये मेन दरवाजे मतलब ये दरवाजे के अंदर अंदर ही बने हुए हैं ये सब। दो मतलब चारों तरफ से इसी तरह से मेन दरवाज़ों पे, जिसे चारों तरफ से इसमें है ना दरवाजे आने के रास्ते, तो इस तरह से बड़े अच्छे से दोनों साइडों से बने हुए हैं। और बहुत सारे ऋषि मुनियों की मूर्ति बनाई हुई है, काफ़ी खूबसूरत है। लेकिन मुझे लग रहा है ना बहुत दिनों से इसे पेंट वगैरह हो जाता है तो ये एक लगता है कि अच्छा है। और उसके बाद हम लोगों ने आ गए हैं यहाँ पे और उसके दर्शन करके बाहर निकलने का रास्ता ये है। जब हम लोग बाहर जा रहे हैं मंदिर के अंदर तो कैमरा मोबाइल निकालना ही मना होता है। माइक लगा के भैया ने खड़ा खड़े थे कि माइक से बोल रहे थे कि अगर मोबाइल आप लोगों ने निकाला या वीडियो बनाने की कोशिश करी तो आप लोगों को पाँच सौ रुपया जुर्माना और दो हफ्ते के लिए आपका मोबाइल हमारे पास रहेंगे। भाई कौन जाएगा दो हफ्ते बाद आने के रामेश्वर में आएंगे मोबाइल लेने के लिए। और ये माता पार्वती के दरवाजे का के सामने बना हुआ है जहाँ ज्योति वोती लोग जलाते हैं। तो मैं भी यहाँ पे जोत लगाई और इसके बाद सीधे बाहर निकलेंगे। ये मेन था। और इसके बाद एक बहुत सारे दरवाज़ों को मैं दिखा रही हूँ और ये है तीसरा दरवाज़ा जहाँ हम लोग पहुँच चुके हैं। तो घूम के मैंने कहा चलो अच्छा घूम लेंगे, वीडियो भी बन जाएंगे और एक परिक्रमा भी हो जाएगा मंदिर का। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम लोगों ने यात्रा किया और बहुत अच्छा लगा रामेश्वर में। और ये जो होता है ना, बारह कुआँ की कुंड की स्नान होती है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाई हूँ, जानते हो क्यों? क्योंकि कपड़े गीले थे, अब मैं भाग भाग के स्नान ही करना था, इसलिए नहीं कर पाई थी, वरना ज़रूर उसका हम आप लोगों के साथ शेयर करते। तो फ्रेंड्स बाईस कुंड की स्नान करने में ना सबके साथ साथ चल चल के करना रहता है तो बाईस जगह जाते थे, उसके बाद घूमा फिरा, अब आ गए हैं यहाँ पे धनुष
अच्छा ये धनुष कोड़ी बता रहे हैं हम हमको मतलब ज़्यादा पता नहीं अभी
धनुषकोडी का आगे है।
कोड़ी पे, जहाँ भगवान राम जी
हाँ क्या?
धनुषकोडी का आगे है।
का पुल बनना स्टार्ट हुआ था।
अच्छा अभी हम वहाँ भी जाएँगे आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करेंगे। तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा यहाँ पे लहरें उठ रही है बस ये देख के बहुत अच्छा लग रहा है। इतने तेज धूप होने के बावजूद धूप को पता नहीं चला इन लहरों की वजह से। तो आप देख सकते हो कितने बढ़िया लहर उठ रही है यहाँ पे। और पानी तो बिल्कुल कांच के जैसे हमारे खिड़कियों में लगी होती है कांच ना, बिल्कुल उतना प्लेन उतना ही क्लीन है यहाँ पे पानी है।
हाँ इधर।
तो देख सकते हो कितने अच्छे लग रहे हैं। तो यहाँ पे ज़रूर आइएगा। और हम लोग रामेश्वर से निकल के यहाँ से आ गए हैं राम सेतु।
और यहाँ पे हम लोगों ने आए, बहुत अच्छा लगा आके यहाँ पे। और ये रास्ते में थोड़ा ऐसे थोड़ी थोड़ी हरियाली थी, बाकी तो समुद्र ही था। और ये जो राम कोड़ी बोलते हैं, वो बहुत अच्छा बना हुआ है। दोनों तरफ़ से लहरें आके पत्थरों में टकराती हैं। मतलब ये एक अच्छी जगह है घूमने के लिए, बट यह है कि ना आप जब जाइए कभी तो ज़रूर मौसम शाम में जाइए, क्योंकि हम लोग गए थे ना, दोपहर का समय था, इतनी धूप थी तो चेहरे से भी आप देख सकते हो कि बहुत धूप थी। लेकिन हाँ, धूप का फीलिंग इसलिए नहीं आ रही थी क्योंकि ये जो लहरें उठ रही हैं ना, इसमें बहुत ठंडी ठंडी सी हवा चल रही थी और गर्मी तो लग रहा था, बट इसके वजह से, लहरों के वजह से बहुत ही अच्छी फीलिंग आ रही। तो आप लहरें देख सकते हो फ्रेंड्स, वहाँ जाके ना इतना अच्छा लग रहा था, जबकि अगर मैं शाम में जाओगे ना तो शाम में बिल्कुल आने का मन नहीं करेगा वहाँ से। तो देखिए कितने अच्छे लहरें उठ रही हैं। तो जब भी अब की अब रामेश्वर धाम जाते हो आप तो ज़रूर यहाँ पे जाइए, राम कोड़ी, राम पड़ी, राम धनुष, कुछ ऐसा नाम बहुत सारे लोग, जितने लोग बताए उतने नाम से पुकारा गया कई चीज़ें। और यहाँ पे ये घूम रहे हैं, उसके बाद मैंने कहा कि भाई मैं वीडियो <laughs> बनाती हूँ, आप घूमिए। और कई चीज़ें मुझे, ये लहरें मुझे सबसे ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी फ्रेंड्स, कि मतलब ऐसे लग रहा था ना लहरें हमें छू लेंगी, इस तरह से हो रहा। और थोड़ा सा हम लोगों ने गीले भी हो गए थे क्योंकि जाके साइड में खड़े थे ना, तो एक झोंके में लहर आई कि पूरे कपड़े बिल्कुल गीले हो गए थे। बस मोबाइल ही बच गया था, मतलब पानी थोड़ा सा पड़ गया था मोबाइल पे, मुझे लगा कि गया तो मोबाइल अब काम से, पर बच गया था। और ये देखिए कितने अच्छे, मतलब लहरें उठ के आती हैं ना तो पत्थरों से टकरा के वापस हो जाती हैं। और ये जो राम सेतु वाला पत्थर है वो है, थोड़ी सी भी हमने छुपके से वीडियो बनाया था, तो वो जो पत्थर पानी में डूबते नहीं हैं। उसके बाद रामेश्वर धाम से हम लोगों ने गए सीधे मदुरई मीनाक्षी देवी का दर्शन करने। ये रात हो गया, रात का समय है, तो हम लोगों को जब अंधेरा होने के बाद थोड़ा सा ही वीडियो बाहर से बनाए थे, क्योंकि अंदर से तो हर किसी को पता है कि बाहर से ही वीडियो बना सकते हैं, अंदर नहीं कैमरा ले जा सकते हैं। तो यहाँ पे ये बाहर से मंदिर है, बड़ी बहुत खूबसूरत मंदिर बनी है मीनाक्षी देवी का, कि मतलब जैसे है कि हाँ भाई प्रसिद्ध मंदिर है, उसी तरह से बिल्कुल है।